ओम नमेशिवाई ओम नमेशिवाई दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में एक बार फिल से आपका बहुत स्वागत है आपको सुबह उटकर किसका मूँ देखना चाहिए जिससे आपका पूरा दिन शुब मंगल और बहुत ही शानदार भी थे क्योंकि सुबह की शुरुवात ही हमारे पूरे दिन की दिशा और निर्देशन को बताता है कि आज का दिन हमारे साथ क्या क्या चीज़े सकारतमक होने वाली है क्योंकि हमारे पास सिर्फ चोईस घंटे होते हैं जीने के लिए बाकी भविशे हैं बाकी भूत हैं वरतमान जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ आज का दिन है तो इसके सुरुआत में हमें किसका मुँ देखना चाहिए और क्या करना चाहिए अगर आपको यह जान लेंगे तो शायद आपको बहुत सारे फायदे मिल सकते हैं ये कई सारे जातकों ने इस प्रयोग को उप्योग में लाया है और उन्हें साथ दिन आठ दिन के अंदर एक सकारत्मक बहुत ही जादा सकारत्मक फायदा मिला है सबसे पहले आपको कभी भी सुबह उठकर खुद का मुँ नहीं देखना चाहिए बहुत से जातकों कि और शायद आपकी यह आदत होगी अगर आपकी यह आदत है कि हाँ आप सुबह उठकर खुद का मुँ देखते हैं तो कमेंट से मुझे जरूर बता है खुद का मुग कभी ना देखें ये गलती बहुत से जाता करते पर ये आप कभी ना करें दूसरी सावधानी ये रखना है कि बहुत सारे जातक सुबह उठते ही एकदम से जाते हैं अब मैं बताओं कि किन का मुँँ आपको सुबह देखना जो आपके लिए शूब होगा खासकर आपकी राशी के लिए उससे पहले एक निवेदन है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है चैनल से आप नहीं जुड़े हैं तो सबसे पहले आप चैनल मुँ देखने की चाहिए कोशिश करें सबसे पहले है कि अपने माता पिता अपने माता पिता का अगर आप चहरा सुबह से देखते हैं तो दोस्तों आपके नो के नो ग्रजों है कभी आपको नेगेटिव इंपक्त नहीं देंगे दूसरा है भगवान क्रश्न और राधा की वह मन-mohot तस्वीर जो आपको बहुत ही शान्ती में खसूस करा है अपने कमरे में जरूर लगा के रखें उस से भी आपको बहुत हद तक बहुत पॉजित्व वाइप्स मिलने वालिह हैं तीसरा है अपने गुरु के अपने गुरुदेव के तो गुरुदेव की तस्वीर भी आप अपने कमरे में लगा कर देख सकते हैं या अपने मोबाइल में देख सकते हैं